फेफड़ों में जमे हुए बलगम को पूरी तरह से बाहर निकालने का बेहद ही कारगर तरीका दोस्तों। साथ ही साथ आपके गले में खराश है, सूजन है या फिर गले में भी कफ जमा हुआ है, आपको एलर्जी की शिकायत है, बहुत ज़्यादा और तेज़ खांसी आ रही है, साथ के साथ बलगम जमने से आपका जो सिर भारी रहता है ना दोस्तों, चिड़चिड़ापन, सिर का दुखना, इन सभी समस्याओं से आपको बिल्कुल तीन दिन में ही निजात मिल जाएगी। जो आज मैं आपको नुस्खा बता रही हूँ ना, ये आजमाया हुआ नुस्खा है। और दोस्तों इस नुस्खे से आपको पता है एक फ़ायदा क्या होगा, अगर आपको सर्दी जुकाम हो भी रही है ना और आप इस टाइम पे इसे ले लेते हैं इस तरीके से, तो आपका जो कफ है वो चेस्ट में जमा भी नहीं होगा। ये कफ को जमा भी नहीं होने देता है अगर आप इसे सर्दी जुकाम में ले रहे हैं तो बेहद आराम मिलता है। और इसको जिन चीज़ों के साथ में बना रहे हैं वो चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। मैंने सबसे पहले यहाँ पे तेज पत्ता लिया है, इसको बे लीफ के नाम से भी जानते हैं। इसका उपयोग अधिकतर सब्जियों वगैरह में ज़्यादा किया जाता है दोस्तों, लेकिन इसके अंदर मेडिसिनल जो प्रॉपर्टी होती है ना वो भी अधिक मात्रा में होती है। जैसे आप इसके घरेलू नुस्खे वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं ना तो बेहद लाभदायक है। इसके बाद में हम इसके अंदर शहद वगैरह का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे हम इसको सिंपल चीनी के साथ बनाने वाले हैं, क्योंकि किसी किसी को क्या लगता है कि शहद गर्म पानी के साथ नहीं लेना चाहिए, तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। ज़्यादा गर्म पानी के साथ आप हल्के गुनगुने पानी के साथ में शहद का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं आपको आज इसको चीनी के साथ में बनाना बता रही हूँ, जिससे सभी के लिए ये आसान हो जाएगी। आप जो चम्मच देख रहे हैं इसी चम्मच से मापकर आपको यहाँ पे पाँच चम्मच शक्कर ले लेनी है। हम पाँच दिन के लिए ये दवा बनाकर रख रहे हैं तो पाँच चम्मच शक्कर आप ले लें। अब इसको बनाना कैसे है वो भी आपको यहाँ पे बता देती हूँ। सबसे पहले एक पैन रखेंगे गैस के ऊपर और जो हमने शक्कर ली है वो इसके अंदर डाल लेंगे, यानी चीनी इसके अंदर डाल लेंगे। गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और आंच को बिल्कुल धीमा रखेंगे। इसको हम फुल आंच पे बिल्कुल नहीं पकाएंगे, धीमी धीमी आंच पर इसका ये जो प्रोसेस है ये करना है दोस्तों। अब गैस का फ्लेम हमने ऑन कर दिया है। एक चम्मच लेकर इस चीनी को हम लगातार चलाते रहेंगे जिससे कि ये लग ना पाए पैन के अंदर। बस धीरे धीरे आप देखेंगे ये अपने आप मेल्ट होने लग जाएगी। आपने देखा होगा इसमें हमने पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया है, सिर्फ शक्कर को ही यहाँ पे आपको आंच पे, धीमी आंच पे मेल्ट करके लेना है। जैसे जैसे शक्कर मेल्ट होएगी ना तो ये आपको हल्की ब्राउन कलर की नज़र आएगी दोस्तों, तो आप घबराए ना कि ये शक्कर लग गई है। बस इसी तरीके से आपको लगातार चलाते रहना है जब तक कि ये पूरी तरह से अच्छे से मेल्ट हो जाए। बस आंच का आपको ध्यान रखना है, धीमी आंच पर ही आपको ये प्रोसेस करके लेना है। इसमें आपको कम से कम दो मिनट का टाइम लगेगा, धीमी आंच पर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। बस ये एक बार मेल्ट होने लग जाती है तो फिर ये जल्दी से पूरी मेल्ट हो जाती है। बस आपको चलाना लगातार है इसको। ये जो नुस्खा हम बना रहे हैं ना, ये फेफड़ों में जमा हुआ जो कफ होता है, चाहे कितना भी पुराना हो, आपका साल दो साल से कफ अंदर जमा हुआ है, निकल नहीं रहा है, आवाज़ आती है अजीब अजीब सी जब आप खांसते हैं, तो उसके लिए बेहद कारगर है। और अभी आपको सर्दी हो रही है, जुकाम हो रहा है तो भी आप ले सकते हो, क्योंकि ये आपके कफ को जो है ना चेस्ट में जमा नहीं होने देगा। बस पूरी तरह से शक्कर को मेल्ट करने के बाद में इसमें हम कम से कम ढाई सौ एम एल पानी ऐड करेंगे। जैसे ही इसके अंदर आप पानी डालेंगे ना दोस्तों, तो ये पूरी तरह से जम जाएगा। आपको लगेगा कि ये ख़राब हो गया है, तो ऐसा कुछ नहीं है। बस आप गैस का फ्लेम यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ा सकते हो, ये अपने आप पूरी मेल्ट हो जाएगी पानी डालते ही। बस यहाँ पे आप इस तरीके से इसको चलाने की कोशिश ना करें, आप चम्मच को इसके अंदर रख कर छोड़ दें, अपने आप ये एक मिनट में ही पूरी तरह से पिघल जाएगी। यहाँ पे हमें बाकी चीज़ इसके अंदर ऐड करने से पहले इतना वेट करना होगा कि ये जो शक्कर है ये बिल्कुल अच्छे से इसके अंदर पिघल जाए। अब देखेंगे शक्कर जो है पिघलने लगी है, गैस का फ्लेम हमने वापस कम कर दिया है। और यहाँ पे हमने सिर्फ तीन पत्ता लिया है दोस्तों, जो तेज पत्ता है ना, तीन पत्ती ले ली है। उसको पहले हम पानी के साथ धोएंगे, बिल्कुल अच्छे से धोना है, तीन चार बार पानी डालकर। और फिर आप इनको इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर इसके अंदर ऐड कीजिए। ये हम पीने के लिए दवा बना रहे हैं ना दोस्तों, इसलिए तेज पत्ता जो है उसको धोना ज़रूरी होता है, इसके ऊपर मिट्टी बहुत होती है। मैंने यहाँ पे तीन तेज पत्ता लिया है मीडियम साइज़ का, उसको धोने के बाद में तोड़कर इसके अंदर डाल दिया है। अब हमें क्या करना है, दूसरी चीज़ इसमें यहाँ पे ऐड करनी है, जो आपके पास तुलसी हो ना दोस्तों, तो तुलसी की पत्ती इसके अंदर ज़रूर ऐड करना, चाहे आपके पास रामा तुलसी हो या फिर आपके पास श्यामा तुलसी जो ब्लैक वाली होती है हल्की सी वो। तो मैंने यहाँ पे तुलसी के पत्ते ले लिए हैं, आपको कम से कम दस बारह पत्ते इसके अंदर ऐड कर देने हैं, इनको भी धोकर ही डालना है आपको। तुलसी जो है आपकी सर्दी जुकाम खांसी के लिए बेहद ही लाभकारी होती है, चाहे कैसी भी सर्दी लगी हो आपको तुरंत ठीक होती है तुलसी के सेवन से। अब इसके अंदर अगली चीज़ डालेंगे हम अदरक। सिर्फ आपको एक इंच का टुकड़ा अदरक का लेना है, उसको ग्रेट करके आप इसके अंदर ऐड कर दें। ये चीज़ें डालने के बाद में इसमें हमें ये दो चीज़ें और डालनी है, लेकिन बिल्कुल कम मात्रा में, तीन लौंग और तीन काली मिर्ची। ये आपकी सर्दी के लिए, खांसी के लिए और ख़ासकर जो गले में खांस खास कर स्वेलिंग आ जाती है ना, उसके लिए बेहद लाभकारी है दोस्तों। तो आप ये ज़रूर डालें। ये चीज़ें डालने के बाद में अब आपको इसको कम से कम पाँच से छः मिनट तक धीमी आंच पर पकाना है। इसकी पकने की पहचान क्या होगी आपको मैं बता देती हूँ। जैसे आपने ये तेज पत्ते इसके अंदर ऐड किए थे, ये पूरे ऊपर तैर रहे थे, आपको इस तरह से तैरते हुए नज़र आ रहे थे, लेकिन अभी ये जब पक गए हैं ना तो ये पूरी तरह से इसके तले में बैठ गए हैं। बस आपको इतना ही पकाना है। गैस का फ्लेम बंद करके इसको आप तुरंत गैस से नीचे उतार लें।
अब एक साफ सुथरी बोतल लेंगे या आपके पास कांच का जार है तो वो ले ले और इसको छान कर आप इसके अंदर भरे। यहाँ पे छलनी लेकर इसको छान लेना है। बस जो ये सिरप बनकर तैयार हुआ है ना, इसी का इस्तेमाल आपको करना है। दूसरी बात, आप इसको ताज़ा बनाकर भी ले सकते हैं, लेकिन जो इसमें हमने चीज़ें डाली है ना, उनकी क्वांटिटी आपको बिल्कुल कम ले लेनी है। आप चाहें तो इसे एक कप पानी में सारी थोड़ी थोड़ी चीज़ें डालकर आप बॉईल करके गरम-गरम पी सकते हो। और इस तरीके से बनाकर अगर आप एक बार रखना चाहते हो तीन चार पाँच दिन के लिए, जिसको ज़्यादा कफ है उनको तीन चार पाँच दिन लग जाते हैं दोस्तों, कम से कम पाँच दिन लग जाते हैं इसको पीने में और कफ को निकलने में। लेकिन जिनको तुरंत सर्दी खांसी हुई है ना, वो इसको पिएंगे तो दो से तीन दिन में ही एकदम ठीक हो जाते हैं। कफ जितना भी होता है पूरा निकल जाता है, ये कफ को जमा नहीं होने देता। लेना कितना है आपको, सिर्फ दो चम्मच। इस तरीके से दो चम्मच लें आप, उसको हल्का सा आप गैस पे रख के गर्म कर लें और फिर आप इसका सेवन करें। जैसे आपने ये बनाया है अभी, तो अभी आप इसकी दो चम्मच पी लें। बड़े हैं तो दो तीन चम्मच इसकी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने हद से ज़्यादा कुछ भी नहीं डाला है, लिमिट की चीज़ें डाली हैं, इससे आपको गर्मी भी नहीं होगी। और तीन साल से ऊपर के बच्चे हैं ना, उनको भी आप इसको हल्का सा गुनगुना करके और एक चम्मच पिला सकते हैं। तीन बार लेना है दिन में, चाहे बड़े ले रहे हो या फिर छोटे बच्चों को दे रहे हो। आप देखेंगे आपका जमा हुआ कफ चाहे कितने भी सालों से जमा हुआ है चेस्ट में, पूरा निकल जाएगा दोस्तों। ताज़ा बना कर ले रहे हैं तो थोड़ी थोड़ी चीज़ें डालकर इसको बना कर ले ले। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आता है ना तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। क्योंकि ये जो समस्या है ना, हमारी अकेले की नहीं है, सभी को आजकल ये समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।